हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम Ramakrishna Paramahamsa और रामकृष्ण मूवमेंट के बारे में जानेंगे। Ramakrishna Paramahamsa 19th century Bengal के एक रिलीजियस लीडर और मिस्टिक थे। मिस्टिक उसे कहा जाता है जो भगवान के साथ एक हो चुका है। Ramakrishna Paramahamsa का जन्म 1836 में हुआ था और इनका रियल नाम था गदाधर चट्टोपाध्याय। 1855 में जब ये मात्र 19 इयर्स के थे तो इन्हें कलकत्ता के पास दक्षिणेश्वर काली मंदिर का प्रीस्ट नियुक्त किया गया। इस मंदिर का प्रीस्ट रहते हुए ये माँ काली की मूर्ति पर लगातार ध्यान का प्रयोग करते थे और एक दिन इन्हें माँ काली के साक्षात दर्शन हुए। ये एक स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस था जिसमें इन्हें माँ काली जगत जननी यानी यूनिवर्सल मदर के रूप में दिखी। इसके बाद स्पिरिचुअलिटी की और ज़्यादा गहराइयों को अनुभव करने के लिए इन्होंने हिंदुइज्म के डिफरेंट डिफरेंट कल्ट्स और सेक्ट्स को फॉलो किया और रास्ता चुना रिनंसिएशन का, मेडिटेशन का और भक्ति का। रिनंसिएशन का मतलब होता है परित्याग। रिनंसिएशन, मेडिटेशन और भक्ति के रास्ते पर चलते हुए इन्होंने स्पिरिचुअल जर्नी की शुरुआत की। हिंदू शास्त्रों में भगवान को पाने का एक रास्ता तंत्र को भी माना गया है। Ramakrishna Paramahamsa ने सबसे पहले इसी रास्ते को चुना। तंत्र एक ऐसा डिसिप्लिन है जिसमें कई सारे रिचुअल्स परफॉर्म करने होते हैं और तंत्र की खास बात यह है कि ये डिवोटीज़ को उनकी टेम्पटेशन से बचने के लिए नहीं कहता, बल्कि कहता है कि जो भी चीज़ आपको टेम्प्ट करती है या अट्रैक्ट करती है उसे बोल्डली फेस करें और उसे फेस करके ये समझ लें कि उसमें कुछ नहीं रखा है और अपनी इन टेम्पटेशन से ऊपर उठें और इस प्रोसेस में अपनी सारी ऊर्जा को भगवान की भक्ति में लगा दें। तंत्र विद्या का प्रयोग सालों तक चलता है, तब जाके साधक को सिद्धि प्राप्त होती है। बट Ramakrishna Paramahamsa को ऐसा करने में बस 3 ही दिन लगे। इसके बाद इन्होंने वैष्णविज्म को भी अपनाया। वैष्णविज्म एक भक्ति कल्ट है जिसमें भगवान को अपने पेरेंट, अपने चाइल्ड, गुरु, फ्रेंड या फिर अपने प्रेमी के रूप में देख सकते हैं और जो भी भाव हमने पकड़ा है उसमें डूब जाना होता है। Ramakrishna Paramahamsa ने इस रास्ते पर भी भगवान को पा लिया। इसके बाद इन्होंने सिमिलर प्रयोग अद्वैत वेदांता, इस्लाम और क्रिश्चियनिटी के साथ भी किए और इन्होंने पाया कि हर एक रिलीजन, हर एक सेक्ट आपको भगवान तक ले जा सकता है, यानी सभी धर्म सही हैं, इनफैक्ट फंडामेंटली एक ही है, क्योंकि श्री कृष्ण, श्री हरि, राम, ईशु, अल्लाह ये सब भगवान के ही नाम हैं। ये तो बात हुई Ramakrishna Paramahamsa की भगवान की खोज की। अब बात करते हैं इनकी टीचिंग्स और प्रैक्टिसेस की। Ramakrishna Paramahamsa ज़्यादा पढ़े लिखे तो थे नहीं और इन्होंने कोई बुक भी नहीं लिखी, बट इनके पास स्पिरिचुअल नॉलेज और एक्सपीरियंस का भंडार था जो इन्होंने अपनी कन्वर्सेशन और स्पीचेस के फॉर्म में अपने स्टूडेंट्स, अपने डिसाइपल्स के साथ शेयर किया। इनकी टीचिंग्स भक्ति, तंत्र और वेदांता पर बेस्ड थी। इनके जो सबसे ज़्यादा क्लोज फॉलोअर्स थे उन्हें इन्होंने गेरुए वस्त्र दिए और परित्याग के रास्ते पर अग्रसर किया, यानी इन्होंने एक मोनेस्टिक लीनेज की शुरुआत की जिसे रामकृष्ण ऑर्डर के नाम से जाना जाता है।
इनके सबसे प्रिय डिसाइपल स्वामी विवेकानंद थे और जब 1886 में Ramakrishna Paramahamsa की मृत्यु हुई तो उससे कुछ ही समय पहले Ramakrishna Paramahamsa ने अपने सभी डिसाइपल्स की जिम्मेदारी स्वामी विवेकानंद को दे दी थी। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण ऑर्डर के दो लीगल और पैरेलल ऑर्गेनाइजेशंस का गठन किया। एक का नाम है रामकृष्ण मठ और दूसरी ऑर्गेनाइजेशन का नाम है रामकृष्ण मिशन। रामकृष्ण मठ एक मोनेस्टिक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका प्राइमरी फोकस स्पिरिचुअल ट्रेनिंग और Ramakrishna Paramahamsa की टीचिंग्स को प्रोपोगेट करना है, जबकि रामकृष्ण मिशन एक ह्यूमैनिटेरियन और स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन है जो चैरिटेबल मेडिकल रिलीफ और एजुकेशनल प्रोग्राम्स चलाती है। क्योंकि Ramakrishna Paramahamsa कहते थे service to human beings is the service to God, और ये ऑर्गेनाइजेशन Ramakrishna Paramahamsa की उसी फिलॉसफी पर बेस्ड है। इन दोनों ऑर्गेनाइजेशंस का हेडक्वार्टर वेस्ट बंगाल के बेलूर में बेस्ड है और ये दोनों ऑर्गेनाइजेशंस रामकृष्ण मूवमेंट का पार्ट है। तो ये थी डिटेल्स रामकृष्ण मूवमेंट की। नेक्स्ट वीडियो में हम स्वामी विवेकानंद से जुड़ी सभी इंपॉर्टेंट चीज़ों को कवर करेंगे। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching and supporting Bookstawa.